सुप्रभात प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज हम नई संजीवनी से पाठ दो किफ़ायत का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले जानेंगे किफ़ायत का क्या अर्थ होता है। बच्चों, किफ़ायत का अर्थ होता है बचत। अब हम इसके नए शब्द देखेंगे। बस्ती, मास्टर, गोरतीपाडू, जहाज़, चटपटी, किफ़ायत, रॉकेट, विज्ञान। तो चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ का अध्ययन करते हैं। यह कहानी है एक छोटे से गांव की, मोती टापू की। वहाँ पर एक दस साल का लड़का रहता है, उसका नाम है अप्पा राव। वह बहुत फिजूल खर्ची करता है। उस गांव में एक कॉफ़ी होटल है। अप्पा राव हर रोज़ वहाँ जाता, इडली डोसे खाता और बार बार कॉफ़ी पीता रहता है। वह कुछ ना कुछ खरीद कर खाता रहता है। यह तो रहा खाने पीने का हाल। कपड़े संभाल कर रखना वह जानता ही नहीं था। अपने कपड़ों को गंदा कर लेता था और अपने साथियों से लड़ता झगड़ता रहता था। हर रोज़ उसकी एक पेंसिल खो जाती थी, किताबें फट जाती थी। नई किताब खरीदने के लिए वह शोर मचाने लगता था। वह बिल्कुल नहीं जानता था कि पैसा कैसे कमाया जाता है और कहाँ से आता है। वह इकलौता बेटा था, इसलिए उसके पिता उसकी इच्छा के विपरीत जाकर उसे खिजाना नहीं चाहते थे। लेकिन उन्होंने कई बार अपने बेटे को यह समझाने की कोशिश की कि पैसा कितनी ज़रूरी चीज़ है, उसे कैसे कमाया जाता है, उसे कितनी किफ़ायत के साथ खर्च करना चाहिए। वह पिताजी के सामने इन सब बातों को बड़े ध्यान से सुनने का दिखावा करता, पर बाहर निकलते ही सब कुछ भुला देता। पिता ने निराश होकर एक दिन स्कूल के मास्टर के पास जाकर सारा हाल सुनाया और कहा, मास्टर साहब, अब उसको सुधारने का काम आपका ही है। मास्टर साहब ने अप्पा राव को अपने घर बुलाया और कहा कि तुम दोपहर के समय हमारे घर आ जाना। अप्पा राव हैरान रह गया, यह सोचकर घबराने लगा कि ना मालूम वे क्या क्या सवाल पूछेंगे। डर के मारे धीरे धीरे कदम बढ़ाकर वह मास्टर साहब के घर पहुंच गया और दरवाजे के पास सहम कर खड़ा हो गया। अप्पा राव को दरवाजे के बाहर देखते ही मास्टर साहब ने बड़े प्यार से अंदर बुलाते हुए कहा, आजा बेटा आजा, बाहर क्यों खड़े हो गए हो? यह सुनकर अप्पा राव की जान में जान आई। मास्टर साहब ने उसको चटाई पर अपने पास बिठा लिया और पूछा, क्यों बेटा, परीक्षा नज़दीक आ रही है ना, खूब तैयारी हो रही है ना? यह पूछकर मास्टर साहब ने अखबार हाथ में लेकर पढ़ना शुरू कर दिया। उस अखबार के पीछे की ओर एक तस्वीर थी चंद्रमा की तरफ उड़ने वाले एक चंद्रयान की। अप्पा राव मन ही मन सोचने लगा कि उस रॉकेट में बैठकर चंद्रलोक की ओर जा रहा है। अप्पा राव ने सहमे सहमे मास्टर साहब की ओर देखा।
मास्टर साहब ने कहा, क्या कुछ पूछना चाहते हो? अप्पा राव ने संकोच के साथ कहा, सर, क्या हम चंद्रमा पर पहुँच सकते हैं? क्या हुआ, तुमने कब कहीं वह तस्वीर तो नहीं देखी? उसे कहते हैं रॉकेट। इसे अमेरिका में तैयार किया जा रहा है। यह हमें चंद्रमा पर ले जा सकता है। मास्टर साहब ने उसे समझा दिया। अब मास्टर साहब कहते हैं, तो फिर इस रॉकेट में सवार होने के लिए हमें अमेरिका जाना होता है। मास्टर साहब, अमेरिका कहाँ है? अगर लंदन होकर जाएँ तो यहाँ से दस हज़ार मील दूर है बेटा। हवाई जहाज़ में लगभग चौबीस घंटे में वहाँ पहुँच सकते हैं और पानी के जहाज़ में लगभग पच्चीस दिन लगते हैं। हवाई जहाज़ पर चढ़ने के लिए कहाँ जाना होगा? क्या वह हमारे गाँव में आता है? मास्टर मास्टर साहब हंस पड़े। वह यहाँ नहीं रुकता। बड़े बड़े शहरों में हवाई अड्डे होते हैं। उसके लिए मुंबई या चेन्नई जाना होगा, जिसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। सर, कितना? बहुत पैसा लगेगा। यदि हम किफ़ायत से पैसा बचाते जाएँ तब जाकर कहीं हम ऐसी अजीब चीज़ें पाएँगे। सर, वैसे आप ही बता दें कितना पैसा लगेगा? मास्टर साहब कहते हैं, क्यों, तुम जाना चाहते हो? अप्पा राव कहता है, हाँ सर। तो मास्टर साहब, कुल मिलाकर एक सौ में काम चल जाएगा। अब मास्टर मास्टर साहब हंस पड़ते हैं और कहते हैं, अमेरिका तक पहुँचने में पाँच छः लाख से कम नहीं लगेगा। तुम्हारा मकान, तुम्हारे खेत सब कुछ बेचने पर भी इसमें आधा किराया नहीं बनेगा। लाखों किलोमीटर दूर चंद्रमंडल पर रॉकेट में जाने के लिए लाखों रुपए लगते हैं, जानते हो? बाप रे बाप, इतना पैसा लगेगा। अप्पा राव का सिर चक्कर खाने लगता है। हाँ बेटा, इतना सारा पैसा हमारे पास हो तभी हम ये करामात देख सकते हैं। लेकिन एक दूसरा रास्ता भी है। अप्पा राव को बड़ा अचंभा हुआ। उसके मन में आशा के फूल खिल उठे। अब मास्टर साहब कहते हैं, तुम अच्छी तरह पढ़ लिख कर विज्ञान की ऊँची शिक्षा पाओ तो सरकार अपने खर्च पर तुम्हें चंद्रलोक भेज सकती है। लेकिन ऊँची शिक्षा पाना इतना आसान नहीं है, उसके लिए भी बहुत सारा पैसा चाहिए। देखा, पैसा कितनी बड़ी चीज़ है, पैसे के बिना कोई काम नहीं चलता। अप्पा राव ने सिर झुका लिया और सोचने लगा, हाँ बेटा, तुम अपने पिताजी से कहो कि वह पैसा जमा करे। वैसे मैं तुम्हारे पिताजी को जानता हूँ, वह फिजूल खर्ची करने वाले नहीं हैं।
अब अप्पा राव का सिर झुक गया और अंदर ही अंदर शर्म के मारे वह अपने आप को समेटे रहा। अब उसके सामने रॉकेट या चंद्रलोक नहीं है, उसकी जगह उसे अपने फटे कपड़े, खाने पीने की चीज़ें, कागज़ तथा किताबें दिखाई दे रही हैं। अब अप्पा राव को यह एहसास होता है कि मुझे फिजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों, अब हम इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि हमें फिजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों, अब आप इस पाठ को अपनी पुस्तक में से ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, इसके नए शब्द अपनी कार्यपुस्तिका में सुंदर लिखाई में करेंगे। धन्यवाद।